जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R S news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल से बाहर होने के बाद rohit sharma ने kl rahul को वापस बुलाने की बी सी सी आई से करी मांग और प्लेइंग इलेवन टीम में शामिल करने के लिए उठाया बड़ा कदम। लेकिन kl rahul ने इस वजह से किया मना कि जानने के बाद आप भी करोगे सलाम। तो आप सभी इस खबर को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों यहाँ पर हम आपको cricket जगत से जुड़ी जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में बताएंगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि I P L में इस भारतीय गेंदबाज ने चटकाए थे पैंसठ विकेट, अब भारत को छोड़कर यू एस ए के लिए खेलेगा cricket. तो ऐसे में दोस्तों आखिरकार कौन है ये भारतीय टीम का जाना माना खिलाड़ी, उस खिलाड़ी के बारे में भी बताएंगे। और वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के लिए पिच को लेकर आई बड़ी खबर। सूत्रों ने इंग्लैंड cricket बोर्ड का बताया ऐसा बड़ा राज की जानने के बाद पूरे भारत देश को लगेगा झटका। तो दोस्तों इस बड़ी खबर के बारे में भी जानेंगे। तो आप सभी इन तीनों ही खबरों को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों अगर आप भी चाहते हो कि भारतीय cricket टीम में kl rahul की वापसी करवाई जाए तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र पाँच सौ लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और अगर आप भी हमारे चैनल R S news पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच अठारह जून से southampton में खेले जाने वाले आई सी सी विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मैच के लिए बी सी सी आई ने टीम इंडिया का ऐलान कर दिया है, जहां पर मंगलवार को बी सी सी आई ने फाइनल मैच के लिए पंद्रह सदस्यीय टीम इंडिया की घोषणा की थी, जहां पर टीम इंडिया के कप्तान विराट कोहली की अगुवाई में न्यूजीलैंड के खिलाफ पहली बार इस खिताब को जीतने के लिए भारतीय टीम उतरेगी। तो वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि बी सी सी आई ने टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल के लिए जिस टीम का ऐलान किया था उसमें विकेट कीपर के तौर पर ऋषभ pant और रिद्धिमान साहा दोनों को ही टीम में रखा गया है। और इस टीम में तेज गेंदबाजों के रूप में उमेश यादव को टीम में जगह मिली है और लेकिन kl rahul, मयंक अग्रवाल, शार्दुल ठाकुर जैसे खतरनाक खिलाड़ियों को भारतीय cricket टीम में शामिल नहीं किया गया है। और शायद ये सबसे बड़ा झटका भारतीय cricket दर्शक के लिए और इनके फैंस के लिए होगा, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि kl rahul और मयंक अग्रवाल किस लेवल के खिलाड़ी हैं और इन दोनों ही खिलाड़ियों ने हमेशा ही भारतीय टीम की तरफ से दमदार प्रदर्शन करते हुए काफी अच्छी बल्लेबाजी की है। लेकिन इस बार भारतीय cricket टीम में इनका शामिल न होना शायद एक काफी बड़ा झटका है। और वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि kl rahul को फिटनेस से जुड़ी काफी ज्यादा समस्याएं आ रही हैं और ऐसे में उनको टीम से बाहर करने का यही एक बड़ा कारण था, जहां पर rohit sharma ने इसको लेकर मांग भी करी थी कि अगर मयंक अग्रवाल को नहीं तो कम से कम kl rahul को भारतीय cricket टीम में बी सी सी आई जरूर शामिल करे।
अगर वो ऐसा करती है तो हमारा मध्यम क्रम काफी ज्यादा मजबूत हो जाएगा और kl Rahul के आने से हमें एक अच्छी गति भी टेस्ट cricket में मिलेगी। लेकिन दोस्तों rohit sharma के इस बयान के बाद फिर kl Rahul का भी एक बड़ा बयान निकल कर आया, जहां पर kl Rahul ने खुद बोला कि मैं सौ प्रतिशत बल्लेबाजी नहीं कर पा रहा हूं, मुझे बल्लेबाजी करते हुए काफी ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और ऐसे में मैं खुद ही चाहता हूं कि भारतीय cricket टीम में उस खिलाड़ी को शामिल किया जाए जो कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में अच्छा प्रदर्शन कर कर भारतीय टीम को जीत दिला सके। हमारा अंत में लक्ष्य बस यही है कि हमें फाइनल मुकाबला जीतना है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं भारतीय टीम की तरफ से खेलूं या नहीं, लेकिन पिच के बाहर भी मैं अपना पूरा योगदान भारतीय cricket टीम के लिए दूंगा और मैं चाहता हूं कि उस खिलाड़ी को मेरी जगह खिलाया जाए जो सही में भारतीय टीम को एक नए स्तर तक ले जा पाएगा। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर kl Rahul ने काफी जबरदस्त बयान दिया और अपनी चोट के बारे में भी उन्होंने संकेत दिए और साथ में उन्होंने अपनी जगह पर एक अच्छे खिलाड़ी को शामिल करने के लिए बोला। बाकी दोस्तों अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि kl Rahul के इस शानदार बयान के बारे में आपकी क्या राय है और आप kl Rahul को इस बयान के लिए दस में से कितने अंक देना चाहोगे। आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो दोस्तों अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है, I P L में राजस्थान रॉयल्स के लिए चटकाए पैंसठ विकेट, अब भारत छोड़ यू एस ए के लिए खेलेगा यह खिलाड़ी। जी हाँ दोस्तों, वर्तमान में भारत एक ऐसा देश है जिसमें एक साथ तीन टीमों को उतारा जा सकता है और I P L के बाद से लगातार नेशनल टीम के लिए कई उभरते हुए सितारे निकल कर आए हैं और अब किसी भी खिलाड़ी के लिए भारतीय टीम में जगह बना पाना आसान बात नहीं है। और वहीं अब भारत के कई ऐसे क्रिकेटर अपने देश से बाहर किसी अन्य देश से खेलने की ओर अग्रसर कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में स्मित पटेल ने भारतीय टीम में न जाकर वेस्टइंडीज और अमेरिका से खेलने की ओर वो देख रहे हैं। दरअसल इस कड़ी में अब एक और नाम जुड़ चुका है और इस बार I P L के इस बार I P L में राजस्थान रॉयल्स के लिए खेल चुके सिद्धार्थ त्रिवेदी अब अमेरिका की माइनर cricket लीग में सेंट लूसिया अमेरिकन्स की ओर से खेलते हुए नजर आएंगे। तो वहीं अड़तीस साल का यह खिलाड़ी न सिर्फ टीम के लिए खेलता हुआ नजर आएगा बल्कि कोच की भूमिका भी ये निभाएंगे। तो ऐसे में दोस्तों एक काफी बड़ी बात है। बाकी आपकी क्या राय है इनके बारे में, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत ने शुक्रवार से एजेस बाउल में न्यूजीलैंड के साथ होने वाली वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल के लिए मंगलवार को अपनी पंद्रह सदस्यीय टीम की घोषणा कर दी है। तो वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले के लिए भारतीय टीम में मात्र पंद्रह खिलाड़ियों को ही शामिल किया गया है, जहां पर kl Rahul ने अब तक चौदह टेस्ट मैचों में पैंतालीस दशमलव चौहत्तर की औसत से एक हजार बावन रन बनाया। और जहां पर अगर हम बात करें शुभमन गिल की, तो शुभमन गिल का टेस्ट करियर अभी काफी नया है और गिल ने केवल सात टेस्ट मुकाबले ही खेले और ऐसे में हर किसी को उम्मीद थी कि kl Rahul को कप्तान विराट कोहली टीम मैनेजमेंट के साथ मिलकर जरूर शामिल करेंगे। लेकिन दोस्तों इसके पीछे की एक काफी बड़ी वजह सामने निकल कर आई है जो कि खुद rohit sharma ने बताई है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं कि rohit sharma सामने आते हैं और कहते हैं कि विराट कोहली और मैनेजमेंट ने जिस वक्त ये फैसला लिया उस समय मैं भी वहां पर मौजूद था और हम सभी ने इंट्रा स्क्वाड मैच के दौरान ये नोटिस किया कि kl Rahul के बल्ले से रन नहीं निकल रहे हैं, वो अभी बीमारी के शरीर से उठकर आए हैं और ऐसे में उनको अभी मैदान पर खिलाना शायद ये उचित समय नहीं है। तो वहीं दोस्तों आगे उन्होंने बात करते हुए बताया कि kl Rahul बल्लेबाजी करते वक्त अपने स्ट्रॉन्ग जोन में जब भी शॉट खेल रहे थे तो उस दौरान उन्हें काफी ज्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा था और उन्हें हर शॉट खेलने के बाद दर्द उठ जा रहा था। और ऐसे में हम सभी ने यह फैसला लिया कि kl Rahul को टीम से बाहर किया जाए और उनकी जगह पर किसी और को मौका दिया जाए, क्योंकि अगर आपका शरीर ही स्वस्थ नहीं है और उसमें लगा कि मयंक अग्रवाल भी पंद्रह सदस्यीय टीम के लिए सुटेबल नहीं होंगे और ऐसे में उनको भी बाहर करने का फैसला लिया गया है। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर rohit sharma ने साफ कर दिया कि आखिरकार इन दोनों ही खिलाड़ियों को क्यों भारतीय cricket टीम से बाहर किया गया है और आपको भी शायद ये अब बात समझ में आ गई होगी। बाकी अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपकी क्या राय है, क्या rohit sharma ने बिल्कुल सही बात बताई है कि kl Rahul और मयंक अग्रवाल को बाहर कर कर सही किया है विराट कोहली और मैनेजमेंट ने? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है,
चैंपियनशिप के फाइनल में विराट के पास नया वर्ल्ड कप बनाने चैंपियनशिप में न्यूजीलैंड के खिलाफ अगर टीम इंडिया को जीत हासिल करनी है तो इसमें कप्तान विराट कोहली को भी अपनी अहम भूमिका निभानी होगी। जी हाँ दोस्तों, सब यही उम्मीद कर रहे हैं कि इस टेस्ट मुकाबले में कप्तान विराट कोहली की अच्छी पारी देखने को मिलेगी। तो वहीं भारत ने कड़ी मेहनत के बाद टेस्ट चैंपियनशिप के यह इच्छा थी कि उनकी कप्तानी में टीम इंडिया इस बार खिताब को जरूर अपने नाम करे। तो वहीं दोस्तों हम आपको बता दें कि विराट कोहली के पास एक शानदार मौका है कि वो अपनी कप्तानी में भारतीय cricket टीम को पहला आई सी सी।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।